Hello friends, welcome to Adikansha classes. आज हम C B S E six class की 8.1 एक्सरसाइज का पहला क्वेश्चन करेंगे। ये जो क्वेश्चन मैं आपको करा रहा हूँ ये नए सिलेबस के अकॉर्डिंग है, मतलब जो नया सिलेबस अभी आया है मैं उसमें से एक क्वेश्चन आपको करा रहा हूँ जो कि 2023 और 2024 में अभी आया है सिलेबस। तो हम करते हैं सबसे पहला क्वेश्चन। सबसे पहले समझते हैं कि क्वेश्चन में हमको करना क्या है। देखिए यहाँ पे क्वेश्चन में हमको दिया हुआ है विच इज़ ग्रेटर, क्वेश्चन है विच इज़ ग्रेटर. तो यहाँ पर जैसे कि ए पॉइंट में हम देखेंगे हमें दो नंबर दिए हुए हैं 0.3 और 0.4। तो हमें बताना है कि यहाँ पर 0.3 और 0.4 दो नंबर में से कौन सा नंबर बड़ा है। इस क्वेश्चन में हमें ये चीज़ करके दिखानी है। तो सबसे पहले मैं आपको समझाता हूँ कि ये चीज़ हमें दिखानी है, हम इसे किस तरह से डिसाइड कर पाएंगे कि कौन सा नंबर बड़ा होता है और कौन सा नंबर छोटा होता है। तो देखिए समझने के लिए हम क्वेश्चन अपने ए का ही एग्जाम्पल ले लेते हैं। यहाँ पर 0.3 और 0.4 ये दो क्वेश्चन यानी दो नंबर यहाँ पर दिए हुए हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि जो ज़ीरो लिखा हुआ है ये ज़ीरो क्या है, एक होल नंबर है, है ना। सबसे पहले हमको किसी भी नंबर में देखना है कि होल नंबर कौन सा छोटा है या कौन सा बड़ा है, क्योंकि यहाँ पर दोनों ज़ीरो दिए हुए हैं, ज़ीरो दोनों बराबर होते हैं। तो यहाँ पर हम डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं होल नंबर के बेस पर कि कौन सा नंबर बड़ा है कौन सा नंबर छोटा है। तो होल नंबर के बाद हम पॉइंट के बाद में डेसिमल प्लेस को देखेंगे, जो पॉइंट के बाद में डेसिमल प्लेस, जैसे यहाँ पर ये थ्री और यहाँ पर फोर दिया हुआ है, ये डेसिमल प्लेस में कौन सा नंबर बड़ा है। ये जो डेसिमल प्लेस है इसे हम बोलते हैं टेंथ प्लेस, है ना। तो इस नंबर में थ्री दिया हुआ है और यहाँ पर फोर दिया हुआ है। हम सभी जानते हैं कि फोर नंबर बड़ा होता है, इसलिए ये पूरा नंबर बड़ा हो जाएगा। तो इस तरह से हमें सभी क्वेश्चंस को सॉल्व करना है और बताना है कि कौन सा नंबर बड़ा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। ए का सॉल्यूशन तो हमको यहाँ पर मिल चुका है। इसी तरह से हम जल्दी से इसे सॉल्व कर लेते हैं। देखो यहाँ पर बी में दिया हुआ है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो सेवन और दूसरा नंबर है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू। तो देखिए सबसे पहले हम होल नंबर देखेंगे, यहाँ पर भी ज़ीरो है और यहाँ पर भी ज़ीरो है, दोनों नंबर सेम है। क्योंकि दोनों नंबर सेम है तो हम बता नहीं पाएंगे कि छोटा कौन सा है और बड़ा कौन सा है। तो हम इसके बाद में पॉइंट वाले नंबर के बाद यानी डेसिमल प्लेस पर चलते हैं। डेसिमल प्लेस पर टेंथ प्लेस पर हम देखते हैं तो यहाँ पर भी ज़ीरो है और यहाँ पर भी ज़ीरो है, दोनों सेम है। तो अब हमें हंड्रेड प्लेस पर देखना पड़ेगा। हंड्रेड प्लेस पर यहाँ पर सेवन दिया हुआ है और यहाँ पर टू दिया हुआ है। तो हम सभी जानते हैं कि जो सेवन नंबर है वो टू से बड़ा होता है, इसलिए इस क्वेश्चन में यानी बी क्वेश्चन में ये वाला नंबर ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो सेवन ये नंबर बड़ा है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है सी। सी में दो नंबर दिए हुए हैं थ्री और ज़ीरो पॉइंट एट। अब देखिए यहाँ पर जो थ्री दिया हुआ है यहाँ पर हमें करना, यहाँ पर दो नंबर दिए हुए हैं, इन दोनों को लाइक डेसिमल में हमको कन्वर्ट कर लेना है। तो जैसे कि हम देखते हैं यहाँ पर ज़ीरो पॉइंट एट दिया हुआ है, ज़ीरो पॉइंट एट, तो ये ज़ीरो पॉइंट एट हम इधर लिख लेते हैं और यहाँ पर थ्री दिया हुआ है तो थ्री को हम थ्री पॉइंट ज़ीरो लिख देंगे। लाइक डेसिमल्स हम जानते हैं, लाइक डेसिमल वो नंबर होते हैं जिनके डेसिमल प्लेस पर जो वैल्यू दी होती है, जो डिजिट दी होती हैं वो बराबर होती हैं। यहाँ पर एक है तो यहाँ पर भी एक ही डिजिट है, कहीं पर दो रहेंगी तो हमें दोनों नंबर में दो ही डिजिट होनी चाहिए, तभी हम उसे लाइक फ्रैक्शन बोलेंगे।
तो हमने लाइक फ्रैक्शन में दोनों को कन्वर्ट कर लिया है। तो अब देखते हैं, देखो यहाँ पर होल नंबर पर थ्री दिया हुआ है और यहाँ पर ज़ीरो दिया हुआ है। हम सभी जानते हैं ज़ीरो से थ्री बड़ा है। तो जब हमको पता लग चुका है कि यहाँ पर थ्री नंबर बड़ा है ज़ीरो से, तो हम यहीं पर इसे डिक्लेयर कर देंगे कि थ्री पॉइंट ज़ीरो यानी कि थ्री नंबर ज़ीरो पॉइंट एट नंबर से बड़ा है। यहाँ पर कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना है कि भाई यहाँ पर तो सिर्फ थ्री दिया हुआ है और यहाँ पर ज़ीरो पॉइंट एट दिया हुआ है, मतलब एट नंबर बड़ा है तो फिर थ्री क्यों बड़ा हो गया एट ज़ीरो पॉइंट एट से। हमें ये समझना है कि यहाँ पर जो एट दिया हुआ है वो डेसिमल प्लेस पर दिया है, जिसकी वैल्यू होल नंबर से जस्ट टेन टाइम्स कम होती है, और जो थ्री दिया हुआ है वो अपने आप में एक होल नंबर है, तो whole number decimal place number से बड़ा होता है, इसलिए यहाँ पर थ्री नंबर बड़ा है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। अगले क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, डी क्वेश्चन है। डी में 0.5 और 0.05 ये दो नंबर दिए। यहाँ पर भी ये दोनों नंबर अनलाइक डेसिमल्स हैं, तो हमको इसको सबसे पहले लाइक डेसिमल में कन्वर्ट करना है। तो 0.5 को हम 0.50 एक ज़ीरो लगा देंगे और यहाँ पर 0.05 ये नंबर ऑलरेडी हमको दिया हुआ है। तो हमने दोनों नंबर्स को लाइक डेसिमल बनाने के लिए क्या किया, 0.5 के आगे हमने एक ज़ीरो को और ऐड कर दिया। तो इसे सॉल्व करते हैं। यहाँ पर ज़ीरो दिया हुआ है होल नंबर पर और इधर भी होल नंबर पर ज़ीरो है, दोनों नंबर सेम है, तो हमें इसे डेसिमल प्लेस पर देखना पड़ेगा क्या है। अब देखिए डेसिमल के टेंथ प्लेस पर देखते हैं तो यहाँ पर फाइव है और यहाँ पर ज़ीरो है। अब क्योंकि फाइव ज़ीरो से बड़ा है तो इसलिए पूरा नंबर बड़ा हो जाएगा, हमें आगे चेक करने की ज़रूरत नहीं है। जहाँ पर भी हमें कोई भी दो डिफरेंट नंबर मिल जाते हैं तो उनमें से जो भी नंबर बड़ा मिलेगा हम उसी पूरे नंबर को हम बड़ा मान लेंगे। ठीक है, चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर 1.23 और 1.2 ये दो नंबर दिए हुए हैं। तो यहाँ पर जैसे कि मैंने आपको बताया कि इसको लाइक फ्रैक्शन में हम कन्वर्ट कर लेंगे, तो 2 के आगे भी हम एक ज़ीरो लगा देंगे। तो देखिए हम शुरू करते हैं। यहाँ पर 1 दिया हुआ है होल नंबर पर और इधर भी होल नंबर पर 1 दिया हुआ है, दोनों सेम है, तो हम डेसिमल प्लेस पर चलते हैं। टेंथ प्लेस पर यहाँ पर टू है और यहाँ पर भी टू दिया हुआ है, दोनों बराबर हैं। तो अब हम हंड्रेड प्लेस पर चलते हैं। हंड्रेड प्लेस पर यहाँ पर थ्री दिया हुआ है और यहाँ पर ज़ीरो है। तो हम जानते हैं कि क्योंकि थ्री बड़ा है इसलिए ये पूरा नंबर यहाँ पर बड़ा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। यहाँ पर 0.099 और 0.19 ये दो नंबर दिए हुए हैं। तो हम सबसे पहले इन दोनों को लाइक डेसिमल में कन्वर्ट करते हैं। तो हमें नाइन के आगे भी एक ज़ीरो लगाना है, जो कि डेसिमल प्लेस पर यहाँ पर भी तीन डिजिट और यहाँ पर भी तीन डिजिट हो जाते हैं। अब देखते हैं हम यहाँ पर देखिए होल नंबर में क्या दिया हुआ है। होल नंबर पर ज़ीरो है, इधर भी ज़ीरो है, दोनों नंबर सेम है। तो अब हम डेसिमल प्लेस पर देखेंगे। डेसिमल के टेंथ प्लेस पर यहाँ पर ज़ीरो दिया हुआ है और यहाँ पर वन दिया हुआ है। देखिए हमें दो अलग अलग नंबर मिल चुके हैं और यहाँ पर वन बड़ा है ज़ीरो से। तो अब क्योंकि वन बड़ा है तो ये पूरा नंबर ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो नाइन नाइन से बड़ा है।
नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। हमारे पास यहाँ फिर दो नंबर हैं 1.5 और 1.50। अब देखिए यहाँ पर हमें फिर से इसे लाइक Decimal में कन्वर्ट करना पड़ेगा, लेकिन इसका एक तरीका और है। हमेशा हम क्या कर रहे हैं कि हम जो नंबर कम है, जहाँ पर डेसिमल प्लेस कम दिए हुए हैं, वहाँ पर हम ज़ीरो को ऐड कर दे रहे हैं। लेकिन देखिए यहाँ पर हम ज़ीरो को हटा भी सकते हैं, क्योंकि अगर किसी नंबर में लास्ट में ज़ीरो दिया हुआ है तो हम उसे वहाँ से हटा देंगे। तो यहाँ पर 1.5 और 1.5 ये दोनों Decimal लाइक डेसिमल्स बन जाएंगे। तो देखिए यहाँ पर हम देखते हैं कि दोनों के होल नंबर में 1 और यहाँ पर भी 1 दोनों इक्वल हैं। इसके बाद में डेसिमल प्लेस पर टेंथ प्लेस पर 5 और 5 दोनों नंबर इक्वल हैं, मतलब 1.5 1.5 दोनों आपस में इक्वल हैं। तो हम यहाँ पर ग्रेटर देन का साइन नहीं लगाएंगे, हम बताएंगे कि दोनों नंबर इक्वल हैं, 1.5 और 1.50 दोनों नंबर एक दूसरे के बराबर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। यहाँ पर हमारे पास 1.431 और 1.490 ये दो नंबर दिए हुए हैं, दोनों लाइक डेसिमल्स हैं। तो चलिए इनको सॉल्व करते हैं। सबसे पहले हमें होल नंबर पर 1 दिया हुआ है, यहाँ पर भी 1 दिया हुआ है, दोनों जगह पर 1 है, हम डिसाइड नहीं कर पाएंगे। तो हमें डेसिमल प्लेस पर चलना है। टेंथ प्लेस पर देखिए 4 दिया हुआ है, यहाँ पर भी 4 दिया हुआ है, दोनों नंबर में 4 है। तो हम चलते हैं हंड्रेड प्लेस पर। हंड्रेड प्लेस पर यहाँ पर 3 दिया हुआ है और यहाँ पर 9 दिया हुआ है। देखिए हमें दो अलग अलग नंबर मिल चुके हैं, एक जगह पर 3 है और एक जगह पर 9 दिया हुआ है। हम जानते हैं कि क्योंकि 9 बड़ा है तो इसीलिए ये वाला नंबर बड़ा हो जाएगा, 1.490 ये नंबर बड़ा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं।
तो देखो इस क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, यहाँ पर भी हमारे पास दो नंबर दिए हुए हैं, एक 3.3 और एक 3.300, 3.300, ये दो नंबर दिए हुए हैं। तो अगर हम देखिए यहाँ पर लाइक फ्रैक्शन बनाएंगे तो दो ऑप्शन है हमारे पास, या तो हम इस 3.3 के आगे दो ज़ीरो और लगा दें, या फिर क्योंकि यहाँ पर लास्ट में दो ज़ीरो दी हुई हैं तो हम इनको भी हटा सकते हैं। अगर लास्ट में ज़ीरो दी हुई है तो हम उनको हटा सकते हैं, अगर लास्ट में कुछ और नंबर दिया है ज़ीरो के अलावा तो उसे हम नहीं हटा सकते, ठीक है। तो यहाँ पर दो ज़ीरो दिए हैं तो हम इन दोनों ज़ीरो को यहाँ से कट कर देंगे, तो हमारे पास क्या बचेगा 3.3। देखिए मैं थोड़ा बड़ा करता हूँ इसे, हमारे पास क्या बचेगा यहाँ पर 3.3 और इधर क्या बचेगा 3 पॉइंट। वैसे तो हम देखने में समझ जा रहे हैं कि 3.3 और 3.3 दोनों सेम नंबर है, मतलब दोनों नंबर बराबर ही हैं, लेकिन फिर भी मैं आपको एक बार करके दिखाता हूँ। देखो यहाँ पर होल नंबर क्या है, 3 दिया हुआ है, ये होल नंबर 3 है और ये भी होल नंबर 3 है, दोनों होल नंबर 3 है मतलब बराबर नंबर है। तो हमें यहाँ से तो डिसाइड नहीं कर पाएंगे कि कौन सा नंबर बड़ा है, तो हम पॉइंट के बाद में डेसिमल प्लेस देखेंगे। डेसिमल प्लेस के टेंथ प्लेस पर देखो यहाँ पर भी 3 लिखा हुआ है और यहाँ पर भी 3 लिखा हुआ है, मतलब यहाँ पर हम देखते हैं कि दोनों चीज़ें बराबर है, होल नंबर भी और डेसिमल नंबर्स भी बराबर हैं, इसलिए दोनों नंबर एक दूसरे के बराबर हो जाएंगे। तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं।
यहाँ पर फिर दो नंबर दिए हुए हैं, फोर पॉइंट यहाँ पर 5.64 और 5.603 ये दो दो नंबर दिए हुए हैं। तो सबसे पहले हम 5.64 को लाइक Decimal में कन्वर्ट करते हैं। तो यहाँ पर ही हो जाएगा 5.640 और दूसरा नंबर तो ऑलरेडी लाइक में है तो ये हो जाएगा 5.603। अब देखिए यहाँ पर हम क्या देखेंगे कि दोनों के होल नंबर 5 और 5, दोनों के होल नंबर 5 हैं। उसके बाद में Decimal प्लेस पे टेंथ नंबर यहाँ पर भी सिक्स है और यहाँ पर भी सिक्स है, दोनों नंबर बराबर हैं। तो हम हंड्रेड नंबर देखेंगे, हंड्रेड प्लेस पर यहाँ पर फोर है और यहाँ पर ज़ीरो दिया हुआ है। तो हम जानते हैं क्योंकि फोर बड़ा है इसलिए फाइव पॉइंट सिक्स फोर ज़ीरो ये नंबर हमारा बड़ा हो जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमारा क्वेश्चन वन पूरा कंप्लीट हो चुका है। क्वेश्चन आपको समझ में अच्छे से आए तो वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर करें। इसके सेकंड क्वेश्चन को मैं सॉल्व करके एक दूसरी वीडियो में दिखाऊंगा, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए जिससे वो वीडियो आपको तुरंत ही मिल जाए। मिलते हैं अगली वीडियो में। Have a good day. जय श्री राम।